हेलो एवरिवान वेलकम टो माई चैनल देखे फ्रेंड्स आज मैं तीन रंग से आपको बहुत ही प्यारा सा चकोर शेप का डोर मेट बनाना सिखाऊंगी इसे बनाना बहुत ही आसान है आप इसे टेबल मेट भी बना सकते हो पुजा कासन भी बना सकते हो तो देखे इसके लि तो कोई भी आपके पास चुननी हो साड़ी हो कोई भी कपड़े की पटी लेके आप ये डिजैन बना सकते हो तो सबसे पहले हम इसमें फंदे डाल लेंगे यह देखे फ्रेंड्स फंदे मैं बिलकुल ही आपको सिंपल तरीके के बताऊंगी जिसको फंदे नहीं डालने आत ही वह भी मतंदी जैना की मतंद्दे डाल लेगा यह दिखे हम इसमें इससे था के उधिर दे के एक हम नुट्प से हो गया दो जए तीन आपको हैसे सैकल में बना के और ऐसे करना तो एक इक दो तीन चाहर देके कि हैं 2 पांच क्छे साथ इसी तरीके से मैं इसमें 16 फंदे डाल लेती हूँ ऐसे उंगली पे भी आप ऐसे कर सकते हूँ तो फ्रेंड्स मैं इसमें डाल लेती हूँ फिर हम अपना इसमें डिजाइन स्टार्ट करेंगे यह देखिए इसमें मैंने यहाँ पर 16 फंदे डाल लिए हैं अगर आपको बड़े साइज का बनाना है तो आप इसमें और ज्यादा फंदे डाल लीजी जितना भी आपका ममन करें 20, 22, 24 जितना भी आपको बड़ा बनाना है लेकिन आप जोड़े के हिसाब से आप इसमें डालते हैं तो फस्ट रों को बहुत ही आसानी से बनाते हैं आराम से नहीं तो हमारे फंदोगे बीच में गैप आजाएगा देखिए बिलकुल आराम से आप यह सारे फंदे उल्टे उल्टे बनाके दूसरी निडल में उतार लीजिए और जिस भी आप कलर की आउटलाइन दोगे वही कलर आपने सबसे पहले यूज करना है उसी के आपने फंदे डालने हैं यह हम पूरे अपने डिजाइन में ब्लैक की मैं इसमें आउटलाइन देऊंगी तो मैंने ब्लैक के ही इसमें फंदे डाल ले हैं यह देखिए पूरी रो हम ने उतार ली इस साइड जे देखिए हमारी सीधी साइड है इस साइड से भी हम इसको ऐसे ही बना लेंगे पूरी रो हम ऐसे ही ओटा ओटा बनाते हुए मैं इसे कम्प्लीट करूंगे अग्यर के लिए बनाते हैं अग्यर के लो हमुदों आरते हैं जा हम इसको उता हैं पूरी रो हमने उतार ले किनारे वाले को मैं सीधा बनाऊंगे इसको हमने हर बार ऐसे सीधा बनाना है अब नहीं से देखिए अब हम इसमें अपना second color यूज़ करेंगे फर्स्ट वाला उतार लेंगे इस फंदे को हम एक बार बनाएंगे और इस साइड से हम ऐसे ही उतार लेंगे यह दो फंदे मैं इसी कलर से बनाऊंगे यहां से मैं इसमें एक कलर ओर यूज करूँगे और इसको भी हम ऐसे ही लपलेट लेंगे अब देखिए दो हमारे ही आउटलाइन के हो गए एक तू तीन चार पांच छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा एक फंदा हम पीछे छोड़ देंगे और हम यही से मुड़ जाएंगे और इस साइड से हमारी सी दी साइड है, सी दी साइड से आपको कुछ नहीं करना जो जिस कलर का फंदा आपको दिखाई देगा, उसी कलर से आपने इसको बनाना है यह देखिए ध्यान से देखिए, यह रो आपने हर बार इसी तरीके से उतारनी है अब देखिए, दो फंदे ब्लैक हैं, तो इस पट्टी को हम पीछे कर देंगे पीछे से ब्लैक आगे लेके आएंगे, ऐसे क्रोस करके और यह हम देखिए, उल्टा बना देंगे पट्टी को पीछे करेंगे, और किनारे वाले को हम सीधा बना देंगे इसको सीधा बनाने से फ्रेंट्स यहां पर बहुत ही प्यारी फिनिशिंग आएगी आप फिर से देखिए इस साइड से हम इसको ऐसे उतार लेंगे यह हम बनाएंगे और इसको हम पट्टी को इस साइड कर देंगे और यह नीचे से ऐसे क्रोस हो जाएगी जब ऐसे इस तरीके से आपकाई बिल्कुल यहां पर शिलता जाएगा बिल्कुल भी गैप नहीं आएगा आप देखिए एक बार और देख लीजिए कई बार बिगनर्स को प्रोब्लम होगती है फ्रेंड्स एक एक फंदा छोड़ते हुए हम बिल्कुल उपर तक आजाएंगे यह देखिए एक फंदा यह छोड़ दिया और यहीं से हम नुड़ जाएंगे राइट साइड से रो मैं इसी तरीके से बनाके कंप्लीट करूंगी और फिर हर बार दो फंदे हम यह ब्लैक से बनाएंगे और पीछे एक एक फंदा छोड़ते हुए मैं बिल्कुल यहां तक फंदे छोड़ दूँगी उपर तक यह दो फंदे ने छोड़ने हमें यहां त देखिए ये दो हम हर बार कि तरह बना लेंगे इस साइड करेंगे कर लेंगे और ये धन्दलास्त का ये बना लेंगे ये फिर से हम छोड़ देंगे इस को इसे उताद लिया पीछे करेंगे पीछे से दूसरा लेके आएगे यह देखिए फस्ट वाले को उतार लेंगे यह बना लेंगे यह फंदावी लास्ट का छोड़ देंगे और हम यहीं से बापस मुड़ जाएंगे यह देखिए यह बना लेंगे उपर तक हमने बिल्कुल सारे फंदे छोड़ दिये हैं यह किनारी देखिए बहुत सफाई के साथ हमारे किनारी बनी है और जो हम यहां से क्रोस करते हैं तो ऐसे हमारा सिलाई की तरह सीलता जाता है अब देखिए यह सारे फंदे हमने छोड़ दिये हैं तो जैसे हमने यह आउटलाइन दी थी ऐसे ही हम अब बीच में से बनाएंगे तो जो हमने फंदे छोड़ रखी हैं वो हम सारे फंदे ब्लेक तुलर से बना लेंगे ध्यान से देखिए इसको ऐसे अब टाइट कर दीजिए जितनी वे आपके पास फंदे हो आप इस रो में सारे ही जिस कलर से भी आपने आउट लाइन दी है उस कलर से आप ये नीचे तक बना लेजिए ये देखिए राइट साइड से भी हम ये सारे फंदे और्टे और्टे बनाके मैं इस रो को कम्प्रीट कर दीए यह देखिए, पूरी दो मैंने उतार ली है, अगर फ्रेंट्स, अगर आपको इसी कलर से यह दे इसी कलर से लगाला है, तो आप इस कलर से भी बना लीजिए, यहाँ यहाँ पर एक कलर और आपको लगाकर दिखाऊंगी, तो देखिए ये हमने इसी तरीके से दो फंदे बनाने हैं यहां से जैसे हमने नीचे से कलर लगाया था उपर से हम कलर लगाएंगे और उपर से ही हम अब की बार हम नीचे से उपर की तरफ आये थे फंदे छोड़ते हुए लेकिन इस वाली कली में हम उपर से नीचे की तरफ आएंगे तो द्यान से देखिए एक फंदा ही हम बनाएंगे यहीं से वापस मुड़ जाएंगे द्यान से देखिए इसको पीछे करेंगे और पीछे से ब्लैक ऐसे क्रोस करके आगे लेके आएंगे द्यान से देखिए, फिर से पलट लेंगे, दो हम ये ऐसे ही बनाते हुवे चलेंगे, इसको हम ऐसे क्रोस कर लेंगे, और देखिए, एक फंद हमने पिछली बार बनाया, एक हम इस बार बना लेंगे, और यहीं से वापस मुड़ जाएंगे, उपर से नीचे की तरफ हमने जा कि देखे फिर से पिछे कर देंगे पिछे से ब्लैख क्रोस कर लेकर के आएंगे यह अव्य बना देगे के और यह सीधा बनाऊ देगे ॉज भार देख लिए फिर मैं इसको कंप्लिट करके दिखांगे आपको हमें लिए ऐसे क्रोस करेंगे ये दो बना लिए एक हम आगे से और ले लेंगे और यहीं से वापस मूर जाएंगे तो इसी तरीके से friends में सारे एक एक करके इसमें एड़ कर लेती हूँ फिर मैं आपको आगे का दिखा लिएँ एक करके मैंने सारे इफंदे इसमें एड़ कर लिए हैं जैसे नीचे हमने ये बनाई थी एक फंदलाश्ट में बचा हुआ है तो इस में भी हम जैसे हमने स्टार्टिंग में ये आउटलाइन दी थी यहां पे भी हम एक आउटलाइन देंगे तो इस रोको में ब्लैक से बनाऊंगी इसको ऐसे टाइट कर दीजिए इस साइड से भी मैं इस रोको बना के उन्टा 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 ये देखिए एक फ्लावर हमारा बनके कम्पलीट हो गया है हमें तीन फ्लावर और इसी तरीके से बनाने है एक हमारा देखिए यहां बन गया एक यहां बनेगा ये जो हमारे फन दे है इन इसे हम यहां पे दूसरा फ्लावर स्टार्ट कर देंगे एक हमारा यहां बनेगा और एक हमारा यहां बनेगा और वो हमारा यहां पे इतना ही हमने इसको सिलाई करने है इतनी हमने यहां पे सिलाई करने है तो देखिए दूसरा फ्लावर में आपको स्टार्टिंग करके दे देती हूँ दो हम इसी तरीके से बनाएंगे यहां से अगर आपको अलग अलग बनाने हैं आमने सामने के फ्लावर एक जैसे बनाने हैं तो आप कोई भी कलर यहां पर लगा लीजिए मैं यही कलर लगाऊंगी जो पहले मैंने बना था मैं यह तीन color लगा के मैं इसको complete करूँगी और अगर friends आपको इसमें और ज़्यादा color लगाने हैं तो दूसरा flower आप दोनो color change कर लीजिए फिर तीसरा flower आप यह same बना लीजिए फिर जो यहाँ पर flower बनेगा फूर्थ वाला वो आप second वाले जो color है वो लगा लीजिए तो ऐसे आमने सामने हमारे ऐसे color set हो जाएंगे तो मैं आपको इसी पर बताऊंगे यह color फिर से हम यहाँ से लगा लेंगे इसको भी हम इसी के अंदर ऐसे लपेट लेंगे जैसे हमने निचे से starting की थी उसी तरीके से हमने इसको start करना है इस color से हम एक एक फंदा नीचे से छोड़ते उपर की तरफ आएंगे फिर बीच में हम दूसरे flower में outline देंगे जैसे हमने पै ले दी थी बीचो बीच और फिर हम एक और color लगा के उपर से बनाना start कर देंगे एक फंदा छोड़ दिया यहीं से हम मुड़ जाएंगे तो देखिए जैसे हमने नीचे बनाया था बिल्कुल सेम इसी तरीके से उपर का flower बनाना है तो friends मैं इसे complete कर लेती हूँ complete करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ यह देखिए मैंने बना के इसे complete कर लिया है बहुत सुंदर इसकी look आई है बिल्कुल चकोर शेप में यह बनके तयार हुआ है तो friends आपको डिजाइन कैसा लगा मुझे comment करके जहूर बताई है पसंद आया हो तो please इसे like कर लिजिए चैनल पे नई हो तो subscribe कर लिजिए बैल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी नई वीडियो का notification आपको सबसे पहले मिलेगे तो मिलते हैं friends नेक्स्ट वीडियो में नई डिजाइन के साथ Thank you